Hello dear students, today's subject is maths, chapter number 12. Topic है Tens And Ones. Students, जिस तरह से हमारा टेन होता है और जो इस साइड आता है टेन के, टेन में अगर हम प्लस करते हैं वन तो हमारा हो जाता है इलेवन। तो जो टेन की लाइन में आता है उसे बोलते हैं टेंस, और जो वंस की लाइन में आता है उसे बोलते हैं वंस। यानी जो पहले आता है उसे वंस और जो टेन की लाइन में आता है उसे बोलते हैं टेंस। तो इस तरीके से हम करेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन है fill in the boxes. Forty five, forty five में है फोर टेंस है, फाइव वंस है। फोर्टी सेवन में है फोर टेंस है, सेवन वंस है। ट्वेंटी फोर में टू टेंस है, फोर वंस है। थर्टी टू में थ्री टेंस है, टू वंस है। सेवनटीन में वन टेन है और सेवन वंस है। एटी सिक्स में एट टेंस है, सिक्स वंस है। नाइन्टी नाइन में नाइन टेंस है, नाइन वंस है। सिक्सटी थ्री में सिक्स टेंस है, थ्री वंस है। सेवेंटी थ्री में सेवन टेंस है, थ्री वंस है। फोर्टी सिक्स में फोर टेंस है, सिक्स वंस है। अब स्टूडेंट्स ये आपको अलग-अलग करने हैं डिजिट को टेंस और वंस में। जो दूसरा क्वेश्चन है फिल इन द बॉक्सेस, इसमें क्या है स्टूडेंट्स, आपको जो अलग-अलग बॉक्सेस में टेंस और वंस लिखे हुए हैं इनको आपको एक जगह करनी है। देखिए टू टेंस टू वंस, ये हो गया twenty two. Six tens two ones sixty two. Six tens zero one sixty. Nine tens three ones ninety three. Five tens five ones fifty five. Four tens two ones forty two. Eight tens nine ones eighty nine. Six tens eight ones sixty eight.
Nine tens, nine ones, ninety nine. Five tens, two ones, fifty two. Eight tens, seven ones, eighty seven. Seven tens, zero one, seventy. ये आपको टेंस वंस इस तरीके से करने हैं। Turn your page. Page number forty six में है आपका just before, in between, just after. Students, इसमें आपको क्या करना है, मैंने आपको पहले भी बताया था तीनों टर्न में। जस्ट बिफोर का मतलब है इससे बिल्कुल पहले का, बिटवीन का मतलब होता है बीच में, और जस्ट आफ्टर का एकदम बाद का। तो देखिए कैसे करना है आपको। सिक्सटी सिक्स, सिक्सटी सिक्स से जस्ट पहले क्या आता है? सिक्सटी फाइव। क्या आता है स्टूडेंट्स? Sixty five. Twenty six, twenty six से पहले क्या आता है? Twenty five. Seventy seven, seventy seven से पहले क्या आता है? जस्ट सेवेंटी सिक्स। क्या आता है? Seventy six. Fifty two, fifty two से जस्ट पहले आता है फिफ्टी वन। क्या आता है स्टूडेंट्स? Fifty one. Forty seven, forty seven से पहले क्या आता है? जस्ट फोर्टी सिक्स। क्या आता है? Forty six. Ninety one, ninety one से पहले आता है नाइन्टी। एट्टी नाइन, एट्टी नाइन से पहले आता है eighty eight. Thirty five, thirty five से पहले आता है थर्टी फोर। ये आपके जस्ट बिफोर यानी पहले के हैं। नेक्स्ट पे आ जाइए इन बिटवीन, बीच में। देखो दो की डिजिट के बीच की जो डिजिट होती है उसे बिटवीन वाली डिजिट बोलते हैं। जैसे कि sixty two and sixty four, sixty two के बीच में क्या आएगा? Sixty three. Twenty three, twenty five के बीच में twenty four. Seventy six, seventy eight के बीच में आता है seventy seven. Seventy three, seventy five, seventy three और सेवेंटी फाइव के बीच में क्या आएगा? Seventy four. Fifty three, fifty five, इनके बीच में आएगा fifty four. Forty seven, forty nine, forty seven और फोर्टी नाइन के बीच में आएगा forty eight. Eighty nine and ninety one, eighty nine और नाइन्टी वन के बीच में आएगा nine zero ninety. Thirty six and thirty eight, thirty six और थर्टी एट के बीच में आएगा थर्टी सेवन।
अब देखिए स्टूडेंट, जस्ट आफ्टर एकदम मतलब बाद के देखिए सिक्सटी नाइन, सिक्सटी नाइन के एक जस्ट आफ्टर क्या आता है? Seven zero seventy. Twenty eight, twenty eight के बाद क्या आएगा? Twenty nine. Seventy nine, seventy nine के जस्ट आफ्टर आता है eight zero eighty. Eight fifty eight, fifty eight के जस्ट आफ्टर आएगा fifty nine. Forty two, forty two after आएगा forty three. Ninety nine, ninety nine just after आता है one hundred. Eighty eight, eighty eight के बाद eighty nine. Eighty seven, eighty seven के बाद आएगा थर्टी, ओ सॉरी थर्टी सेवन, थर्टी सेवन के बाद आएगा थर्टी एट। तो स्टूडेंट्स ये आपको अपनी बुक में इसी तरीके से फिल करने हैं और इनको अच्छी तरह से आपको लिखकर प्रैक्टिस करनी है। इनको बुक में भी आप फिल करना, कॉपी में भी, और इनको अच्छे से तैयारी करना। Okay students, so thank you.